खबर दोस्तो मंत्री मंडल विस्तार की चर्चाओं के बीच रामेशवर राव वा आलमगीर पहुंचे दिल्ली अपने अपने तरीकी से नई दिल्ली रवाना हुए हैं। खबर दोस्तो 1932 के खतियन पर बोले बाबुलाल सरकार चाहती है तो लागू करे कानून। अगर वे चाहते हैं कि अस्थानेता के लिए 132 का खतियन लागू करना आवश्यक है तो उनको करना चाहिए। सिर्फ बोलना नहीं चाहिए अगर ऐसा निदने करना चाहते हैं तो केबिनेट में इस बाबत परस्ताव लाए। उन्होंने उधारन दिया की जारखन आदोलन के दोरान लादे गए मुकद में सरकार हटाना चाहती थी तो इस बाबत केबिनेट में परस्ताव लाया गया। खबर दोस्तो अब हर बुधवार वर शनिवार जनता के दर पहुचेगी सरकार मौके पर होगा समाधान। ने तै किया है कि जनता अपने कारेओं के लिए करयालेओं का चकर नहीं काटेगी बलकि अधिकारी खुद उनके पास जाकर उनकी समस्यां सुनेंगे और मौके पर ही उसका समाधान भी करेंगे। भारत ने चीन से कहा बहुत से मैं इसी चीजों से बचें। पिछली बार मात खाने के बावजुद पाकिस्तान ने चीन के जरिय बुधवार को फिर से संयुक्त राष्ट सुरुक्षा परिस्द में कश्मीर मुद्दा उठाने की कोशीश की थी। चीन अन्यविसायों के अंतरगत सुरुक्षा परिस्द के बंध कमरे में कश्मीर पर चर्चा चाता था। लेकिन फ्रांस ने कश्मीर को भारत और पाकिस्तान का दिवपक्षिय मुद्दा बताती हुए इस पर चर्चा का बिरोत किया था। चीन को छोड़ बाकी देशों ने भी एक सूर में कहा की कश्मीर भारत पाक का दिवपक्षिय मुद्दा है। खबर दोस्तो कोहरे के चलते खड़ी मालगाडी से टकराई ट्रेन कई यात्री घायल हेल्प लाइन नमबर जारी। गंभी रूप से घायल हैं और 11 लोगों को मामुली चोटे आई हैं। गंभी रूप से घायलों को कटक मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया है। सभी यात्री खत्रे से बाहर बताय जा रहे हैं। खबर दोस्तो धोनी ने दिये वापसी के संकेत जारखन रनजी टीम के साथ शुरू किया अभ्यास। दोस्तो बड़ी खबर है वी सी सी आई की अनुबंध सुची से बाहर किये गये पूरू भारतिय कप्तान महेंद्री सिंग धोनी ने अपने भविस्यों को लेकर लगाई जारी अटकलों के बीच गुरुवार को जारखन रनजी टीम के साथ अभ्यास शुरू कर दिया। राची में अपने घरुली टीम के नेट अभ्यास सत्र के दोरान उपस्तित था। इस तरह उन्होंने आगामी इंडियन प्रिमियर लीग के लिए खुद को तयार रखने के संकेत भी दे दिये। इसी दिन बीसी सी आई ने उन्हें क्रीक केंद्रिय और बंध वाले खिलाड खिलाडियों को मदद मिल सकती है। धोनी अपने अभ्यास के लिए नई गेंदबाजी मशीन लेकर भी आए। जारखन के टीम ने जहां लाल गेंद से अभ्यास किया वहीं धोनी ने सफेद गेंद से ही अभ्यास करेंगे। जारखन अपना अगला मैच राची मेर अविवा इंडिगो एरलाइन्स के पूने से जैपूर जारे बिमान में उस समय हडकंप मच गया जब उडान भरने से खौरन बाद इमरजेंसी घोसीत कर दी गई। आपात इस्थिती को देखते हुए बिमान को तुरंथ मुंबई के लिए डायवर्ट कर दिया गया। आधिकारिक ब इंडिगो ने बताया कि फ्लाइट के दोरान पाइलेट को इंजीन वाइबरेशन मैसेज मिला जिसे देखते हुए इसे मुंबई मुतार दिया गया। दोस्तों इंडिगो ने बताया कि मुंबई एरपोर्ट पर फ्लाइट की जाच चल रही है सभी यात्रियों को दूसरी से जैपूर भेजा जा रहा है बता दे कि नियो बिमान को लेकर इंडिगो एरलाइन को नागर बिमानन महादिसाल यानि कि डिजी सीय से चिताओने भी मिल चुकी है डिजी सीय ने इंडिगो से पुराने ए-320 नियो बिमानों के अस्थान पर बेडे में नए ए-320 नियो ब बेजोस इन दिनों भारत दोरे पर हैं बेजोस का यह दोरा काफी सुर्खियों में रहा है जहां एक और उन्हें वेपारियों के बीरोत का सामना करना पड़ा तो दूसरी और परधारमत्री नरिंद मोदी से मुलकात को लेकर भी अठकलो का बाजार गर्म है माना जा रहा है कि पीम मोदी ने अमेजन के संस्थापक को मिलने का समय नहीं दिया है खबरों की माने तो बेजोस के अखबार वशिंग टन पोस्ट में लगातर भारत बिरोधी खबरें छपे होने के कारण ही पीम ने करार रूख अपनाया है इस अखबार में 16 मैं 2019 को छपे एक लेक का सिर सक था यू नाव इंडिया डेमोक्रेसी इज ब्रोकेन वेन मिलियंस वेट फोर इलेक्शन रिजल्ट इन फिर यानि नतीजों का इंतजार कर रहे भारत के लोग डरे हुए हैं वहीं धारा 370 हटाने के फैसले के बाद भी अखबार ने खबरों और विचारों पर आधारित आर माना जा रहा है दरसल भारत की एजनसी अमेजन और फिलिपकार्ट के डिसकाउंट देने की परक्रिया की जाच कर रही है खबर दोस्तों इमरान खान को भारत गुलाने का ने उता देगी सरकार M.E.A. ने की पुष्टी खबर दोस्तों इस साल भारत में होने जारे संगाई सहयोक संगठन में भारत सरकार पाकिस्तान के परधार मंतरी इमरान खान को भारत आने का ने उता भेजेगा सदस्य देश के राष्टर अधेक्ष होने के नाते मोदी सरकार इम्रान खान को भी इस बैठग में शामिल होने के लिए ने उता भेजेगी बीदेश मंतराले के परवक्तार रमिश कुमार ने इसकी पुष्टी की है दोनों देशों के बीच बातचीत बंद होने के बाद यह पहला ऐसा मोका होगा जब इम्रान खान और परधार मंतरी नारेंदर मोदी किसी एक कारेक्रम में साथ आ सकते हैं दोस्तों आम तोर पर S.C.O. में सरकारों के परमुखों की मीटिंग में बीदेश मंतरी हिस्सा लेते हैं हलाकि कई बार कुछ देशों के परधार मंतरी भी इसमें हिस्सा लेते हैं भारत की बात की जाये तो उसकी तरब से सरकारों के परमुखों की बैठक में विदेश मंत्री हिस्सा लेते हैं, जबकि S.E.O. राष्टर परमुखों की मीटिंग में परधार मंत्री शिर्कत करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान भी S.E.O. का सदस्य है, ऐसे में यह देखना दिल् किया जाएगा, भारत और पाकिस्तान दोनों जून 2017 में S.E.O. के पूर्ण सदस्य से बने थे, खबर दोस्तों टरंप ने इराक से कहा, अमेरिका बाहर निकला तो बरबाद हो जाओगे, अमेरिका के राष्टरपती डोनाल टरंप ने इराक को चेताउनी देती हुए कहा है कि अगर अमेरिका उनके देश से बाहर निकला तो बरबाद हो जाओगे, गर तलभाई की इरानी टॉप कमांडर कासीम सुलिमानी की मौत के बाद इराक ने अमेरिकी फोच को देश से बाहर जाने की बात कही थी, इराक अब अपनी उस गलती पर पच्छता रहा है जो उसने 2014 में की थी, ग्यात हो कि इसी वर्स 2014 में इराक ने हावी होते आतंगबाद के खात्मे करने के लिए अमेरिकी फोच को अपनी जमीन सौपी थी, लेकिन अब इराक को ये दर सताने लगा है कि कासीम की मौत उस पर भारी पर सकती है, वहीं दूसरी बात ये भी है कि वह कहीं न कहीं इरान से अब किसी भी सूरत से दो-दो हाथ करने की स्थिती में नहीं है, इसके लिए ना तो उसके आर्थी खालात अच्छे हैं और नहीं उसकी सेना इतनी बड़ी और ताकतवर है कि वह इरान का मुकाबला कर सके, इरान से युध्यम उलजा कर वह अपने ही पाव पर कुलाडी मारने का काम नहीं करेगा, खाड़ी युध्य में वह इसका परिणाम काफी करीब से देख चुका है